आज हम बात करेंगे व्रशव राशी यानि के टॉरस वाले लोगों के लिए कि इनका जो बच्पन है जवानी है और बुड़ापा है वो कैसा जाता है और इनके जो राशी की प्रमुख बाते हैं आला कि वो क्या है जैसे कि इनको खाना पसंद है ज्यादा सोचना पसंद नही है भैंकर डंग से गुच्सा है तो अगर इस तरह की बात है और अगर इनकी लाइफ अगर किस तरीके से चलेगी अगर ये अपने एक नेचुरल पाथ पे चलेंगे और इनकी लाइफ की क्या हाइलाइट्स होंगी हम इसके बारे में बात करेंगे बट पहले हम बात करते हैं के भी टॉरस राशी वाले कौन लोग वागे हैं जो टॉरस राशी के इसमें आते हैं मलब घेरे में आते हैं तो टॉरस राशी के अंदर वो लोग वाग आते हैं जिनका डेट अप बर्थ अपरेल 20 और मई 20 के बीच का है यानि के अपरेल 20 और मई 20 के बीच में अगर आप पै कर लेते हैं और जो फेमस जो टॉरियन्स हैं जो फेमस जो व्रशव राशी के लोगवाग हैं हिंदुस्तान के अंदर उनमें हैं आपके वरुंधवन मनुझ बाजपई मादुरी दिक्षित ये जो है ये एक तरीके से और अनुष्का शर्मा ये जो है वो है मतलब ये जो है टॉरस राशी के लोगवाग हैं अब जो टॉरस राशी के लोगवाग हैं भी सब दिखने में मस्कुलर होते हैं बिलकुल मस्कुलर एकदम मतलब बिलकुल एकदम से जो ह चाहे रहेंगे एकदम से मतलब इलकुल क्या होलता है एकदम से जो है मस्कुलर टाइप के लह हूँए बाडी बिल्डर होंगे बड़े अच्छे ढंक से बाडी बिल्ड करते हैं और इसी तरीके से इनका जो life का जो element है वो चलता है लेकिन अगर हम देखे हैं अगर इनकी life के बारे में अगर आप इनके राशी के बारे में बात करें तो जो element है इनकी life इनके जो राशी का वो अर्थ है यानि कि भूमी तत्वा है और polarity जो है वो negative है quality ये fixed है fixed राशी में से म second है कुंडली में ये second house के मालिक पाए जाते हैं अब जो इनका color है जो इनका favorite color है कुछ लोग मां कहते हैं कि ये pink है लेकिन इस बात पर भी काफी सारी research हुई है तो research इस बात की तरफ भी इशारा करती है कि pink ना हो करके green है basically इनका lucky jam जो है वो emerald है तो जैसा emerald green होता है तो उस इनका जो favorite जो इनका fool है वो ये गुलाब बहुत पसंद करते हैं और इनकी जो life के जो इनका match है वो cancer यानि की करक राशी और कर्णिया राशी वह लोगे साथ में मिलता है अब हम देखिए भाई जो toros राशी वाले हैं वो उसके साथ में इनका mail मिलाब बनेगा जो इनका खा I care about you if you take care of me I will take care of you if you do not take care of me forget about it अगर आप मेरे मारे में मेरा ख्याल नहीं रख सकते तो भूल जाए कि मैं आपके लिए कुछ करूँगा अब जो toros राशी के जो लोगवाग होते हैं वो उनकी और क्या किस तरीके से जो बाकी जो उनकी life के जो उनके segments है किस तरीके से करते एक तो देखो वही बहुत जादा dominant होते हैं life में मलब बिलकुल एकदम तरीके से dominant होते हैं बिलकुल मलब हर जगा पे चाय हुए रहते हैं ओके और life में बिलकुल possessive होते हैं मलब इनको जो है अगर इनसे एक बार किसी ने अगर कोई संबंध है अगर इनका किसी के साथ में क इनको छोड़ करके जाए और इनको अगर कोई डंप करता है तो यह उसको बड़े दिल पे ले लेता है और दिल पे लेना बिल्कुल भी ठीक नहीं है यह लाइफ को एक तरीके से देखना चाहिए इनकी लाइफ में एक ही चीज है फूड फाइट एंड प्लेजर ओके फूड खाना टाइम बर मिलना चाहिए फाइट वालब जो एक दे डूना वन तो फाइट बिकॉज वहां पे कोई कॉज है विकॉज फाइट के अंदर एक इनहेरेंट प्लेजर है यह उस प्लेजर की वेज़े से फाइट करना चाहते हैं ओके एंड प्लेजर प्लेजर इस आफ और जो इनके आसपास की दुनिया है ये चाहते हैं एकदम नीट एंड क्लीन होनी चाहिए एकदम बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए याद दास्त बहुत शांदार होती है और याद करने में इनको कोई दिक्कत नहीं होती है और जो इनकी लाइफ का एक और चीज़ है कि ये काफी पेशेंट लोग बागवाने गए हैं मतलब काफी इनमें धहरे अच्छा खासा होता है और धहरे अच्छा खासा होनेगी वेसे गुस्सा भी पाल के रखते हैं अंदर बिल्कुल आप इनको कुछ कहते रहो ये आपको जवाब नहीं देंगे इतना पेशेंट सोता है इनके अंदर लेकिन जब ये जवाब जब इनको लगेगा कि अब जो है पानी जो है सिर से ऊपर जा रहा है तो ये आपको भरपूर जवाब देंगे और इस तरह का जवाब देंगे कि आप जो है इनको आप इन से आप बचने का ही रास्ता ढूनोगे दूसरा क्या है कि ये इस्टरबर्ण होते हैं जिद्धी होते हैं और मतलब बहुत ज़्यादा दुनियादारी के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते नहीं है ये नियर साइटेड होते हैं बिल्कुल मैं ये नहीं बोलूँगा स्वार्थी होते हैं स्वार्थी नहीं होते लेकिन नियर साइटे होते हैं बिलकुल मलब सबसे पहले पास की चीज़ों को ज़्यादा दूर दरस्ती नहीं होते पास की दरस्ती अच्छी होती है और एक तरीके से देखा जाए तो छोड़े बहुत लालची होते हैं लेकिन इनको अच्छा खाना अच्छे कपड़े और अच्छा और अच्छा महूल ये इनको बड़ा अच्छा लगता है फूड ड्रिंक ये बहुत अच्छी लगती है इनको फ्लैटरी पसंद होती है शॉपिंग करना पसंद है और ये अगर आपको अगर आपको टौरश राशी वालों को खुश करना है तो इनको आप एक गिफ्ट दे दीजे कोई ये बड़ा पसंद करते हैं इनकी आप तारीफ कीजिए ये तारीफ पसंद करते हैं लोग आप और इनको ऐसे लोग आप बिलकुल पसंद नहीं है जो इनकी अब अगली चीज है कि ये सिर्फ वो चीज सुनते हैं जो इनको सुननी होती है ये बहुत जादा चीजों पे ध्यान नहीं देते और फालतू चीजों पे तो बिलकुल नहीं ध्यान देते ओवर एनलिस बिलकुल नहीं करते आप इनसे फूड ड्रिंक ठीक है मनी की बात करो ये बिलकुल पूरा ध्यान लगा करके सुनेंगे आपकी बात लेकिन इनको एक तरीके से यह है कि अगर इनको ये फूड ड्रिंक और ये सब कुछ ताइम पे मिलता रहे तो ये बड़े खुश है बहुत जादा morality के चक्कर में नहीं पढ़ते I will not say moral है बट बहुत जादा morality के चक्कर में भी नहीं पढ़ते है अगर कोई workaround है कहीं पर किसी चीज से निकलने का तो ये बिलकुल उसको निकल जाएंगे ठीक है जी money जो है पैसा जो है इनको बड़ा प्रिय होता है खाना ये बिलकुल प्रिय करते हैं they like to eat basically अब यहाँ पर एक किसी नहीं बुला है कि वो खाने के लिए नहीं जीते हैं वो जीने के लिए खाए और वो they live to eat basically they don't eat to live but they live to eat और food जो है इनको time पर मिलना चाहिए और बड़ा अच्छा खाना मिलना चाहिए उसके अलावा बहुत ज़्यादा कुछ सोच विचार है नहीं ठीक है जी दूसरी चीज़ क्या है कि अब इनका मनुरॉंजन किसी से होगा मनुरॉंजन के मामले में बड़े पिकी है भाई सब इनको कोई खास मनुरॉंजन नहीं चा जाते हैं अच्छा जी दूसरा क्या है कि flirting अब इनकी कोई पेंपरिंग कर दे या इनको कोई flirting कर ले इनके साथ में इनको बड़ा पसंद आता है इनको दोस्ती इतनी पसंद नहीं है लेकिन जितना जो है फ्लर्टिंग पसंद है शॉपिंग पर निकल जाएंगे तो लंबी लंबी शॉपिंग करेंगे ठीक है जी अब यह आए कि वही जो इनका जो टॉरस राशी वालों की जो कहानी है वो में तोर पे इस प्रकार की है तो यह एक तरीखे से मैं बोलूँगा कि यह ऐसे लोग बाग है जो की मलब योगदान करेंगे लेकिन सबसे पहले इनको यह देखेंगे वाट इस इन इट फॉर मी इससे मुझे क्या मिलेगा इसका जवाब जब तक इनको नहीं मिलेगा यह कुछ भी नहीं करने वाले अब हम तर देखा गया है कि यह ऐसे गुरुप में इनका पालन पोशन होता है या ऐसे माहौल में होता है जहां पर रिसोर्स की कमी होती है और जहां पर रिसोर्स की कमी होती है वहाँ पर एक सर्वाइवल सबसे बड़ा एक इस्टिंक्ट बन जाता है जो सर्वाइवल इस्टिंक् यह काफी हद तक माईजरी कंजूसी वाले भी ट्रेट्स इन में आने लगते हैं और जवानी में यह कहीं पर बेवी यह अगर इनको फूट ड्रिंक्स और प्लैजर में यह कितना भी पैसा खर्च कर देंगे लेकिन जहां कहीं भी एक राइटियस मनी खर्चा करना होगा वहां पर यह जो है जो है कंजूसी दिखाएंगे जो आवश्यक चीजे हैं उनमें कंजूसी दिखाएंगे तो जवानी में बच्पन जो है वो एक तरीके से यह सीखने में गुझ्रा की रिसोर्सिज का संचयelect करना चाहिए और जवानी जो है इस में गुझ्रेगी कि इन को कैसे जाए या कैसे इनको समाल के रखा जाए क्योंकि जिस तरह के दौर से विस्टोरस राशी वाले गुजरते हैं उसमें अधिक तर यह देखा गया है कि उनको लगता है कि पता नहीं कब किस चीज की जरूरत पड़ जाए तो उसको बचा के रखना जरूरी है तो इस देखी गई में बहुत सारे लोग आओ के जो है यह बुरे भी बनते हैं इनमें patience होता है no doubt about it लेकिन बढ़ापा आते हाते यह काफी हद तक लोग आओ के एक तरीके से मैं बोलूँगा कि ignorance के शिकार होने लगते हैं लोग बाग इनको ignore करने लगते हैं अगर यह और अपनी ही जनता जिन का nature ऐसा है because क्योंकि life की यत्रा ऐसी रही है और यह और अगर यह बढ़ापे में भी हैं तो यह थोड़ा बहुत जो है वहाँ पर लोग बाग उसे प्रिय हो जाएंगे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन वहाँ पर इनको एक तरीके से काफी सारी चीजें इनको dependency वाली life जो है य दिलके बुरे नहीं होते हैं बहुत अच्छे लोग बाग होते हैं इनका थोड़ा ख्याल रखिए उके इनको ignore करने की विल्कुल भी जरूरत नहीं है और खाना पसंद है ज्यादा सोचते नहीं है और गुस्सा भरपूर करते हैं तो इस तरीके का जीवन यह जो एवरशब वाचिंग गौट